दोक्तर भीम राव रामजी आमबेटकर का जन्म मध्यप्रदेश के महुनामक स्थान पर हुआ वे डोक्तर बाबा साहिब आमबेटकर नाम से लोगप्रिय, भारती विधिवेत्ता, अर्थर शास्त्री, राजनितिक्य और समाज सुधारक थे आमबेटकर स्वतंतर भारत के पहले विधी और न्याई मंत्री भारती सम्विधान के जनक और भारत गंडाजी के निर्माताओं में से एक थे उन्होंने बौध दलित आंदोलन को प्रेदित किया और सामाजिक भेदभाव के विरुद्ध अभ्यान चलाया बाबा साहिप को मरणो परांत साल 1990 में भारत के सर्वोच नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित कर देश और समाज के प्रती उनके अमूलियो योगदान को नमन किया गया 14 अप्रेल साल 1963 को प्रमुक साहित्यकार राहुल संकृत्याइन का निधन हुआ आधुनिक हिंदी साहित्य में इन्होंने यात्रा वृत्तांत, यात्रा साहित्य और विश्व दर्शन के ख्षेत्र में साहित्यक योगदान दिया राहुल को हिंदी यात्रा साहित्यकार का पितामा भी कहा जाता है इनकी स्मनिती में भारती डाकदार विभाग की ओर से साल 1993 में उनकी जन्म शती के आउसर पर सौ पैसे का एक डाक टिकर जारी किया गया इन्हें महापंडित की उपाधी से भी नवाजा गया साहित्यकार में पुरसकार से सम्मानित राहुल संकृत्याईन को साल 1963 में भारत सरकार ने पद्मभोशन से सम्मानित किया